First watch lecture 1, 2 and 3, then start this video. Now the next topic is stem cell. देखो, it is one of the most important topic in biotechnology. Most important in the sense कि इससे PYQ पूछे जाते हैं और अब जो हम जितनी भी एप्लीकेशंस करेंगे, लाइक सेल की क्लोनिंग हो या फिर ऑर्गेन की क्लोनिंग हो या फिर इंटायर बॉडी की क्लोनिंग हो, उन सभी में stem cell की ज़रूरत पड़ेगी। जैसे अभी आपने बहुत सारा न्यूज़पेपर में पढ़ा होगा कि एक चाइना की वुमेन थी जिसने दो लाख फिफ्टी थाउजेंड युआन जो है खर्च कर दी अपने पेट डॉग को क्लोन करने के लिए। क्लोन मतलब क्या, आप एग्जैक्ट कॉपी चाहते हो जो आपके पास बॉडी है कि आप वो चीज़ आपका कभी ख़त्म नहीं हो, तो आप क्या कर रहे हैं कि उसकी फ़ोटो कॉपी बना बना के उसे रख ले रहे हैं, that is known as cloning. फिर आपने एक चीज़ सुना होगा बोन मेरो ट्रांसप्लांट, तो उसमें भी हम लोग stem cell का यूज करते हैं। फिर मान लो अभी रिसेंटली में डायबिटीज़ ट्रीटमेंट के लिए भी जो मेडिसिन्स बनी है वहाँ पे stem cells का यूज हो रहा है। कोई आपको ड्रग टेस्ट करनी है, पहले क्या होता था, जैसे मान लो अभी कोरोना की वैक्सीन बन, बनी थी कुछ दिन पहले, तो उसके लिए पीपल वॉलेंट्री आए थे और वो क्या किए थे, उसने कहा था कि ठीक है आप वैक्सीन को मेरे ऊपर टेस्ट करो, बट इसकी इम्प्लीकेशंस हो सकती है, मे बी यदि हमारा ड्रग फेल्योर रहा तो इंसान की जान तक जा सकती है। बट अब बायोटेक्नोलॉजी इतना इवॉल्व कर रहा है कि आपको किसी अनदर पर्सन में डालने की ज़रूरत नहीं है। आपको यदि वो ड्रग टेस्ट करनी है, आप क्या करो, एग्जैक्ट एक नया सेल ही बना लो, एक नया बॉडी ही बना लो और उस बॉडी पे आप क्या करो, या वो परफेक्ट ऑर्गेन बना लो, उस पे वो ड्रग डाल के टेस्ट कर लो कि हाँ ये आपका ड्रग बनाया हुआ सही है या नहीं है। तो इन सब के बैकग्राउंड पे हम लोग पढ़ना शुरू करेंगे stem cell. देखो जैसे इसके नाम में स्टेम है तो ज़रूर कुछ स्टेम का मतलब होता होगा। आपने जो, अ, ट्री में देखा है branching, the same type of, जैसे कि कोई हमारा सेल है, जब ये सेल ग्रो होता है, जैसे जब जब ये मैच्योर होगा, मैच्योर होने के बाद सेल डिवीज़न होगा, तो ये कई सारे ब्रांच में सेल बन जाते हैं। That is the, uh, concept behind stem cell. Stem cell की ये, ये तीन प्रॉपर्टी को बहुत ध्यान से रखनी है। पहले तो जो any living cell which have the following property is called stem cell. क्या प्रॉपर्टी उसमें हो सकती है? फंक्शनली अनडिफरेंशिएटेड या इमेच्योर या अनस्पेशलाइज्ड और नॉन कमिटेड। मतलब क्या है कि इस सेल को, stem cell को अभी तक ये पता नहीं है ना कि हमें करना क्या है, कौन सी फंक्शन हमें परफॉर्म करनी है, ये stem cell को अभी तक नहीं पता है। जैसे अनदर सेल कोई है, जैसे मान लो बोन सेल है, तो बोन सेल को पता है कि मुझे क्या काम करना है, बोन सेल को पता है मुझे बोन मेरो भी बनानी है, मुझे बोन को ग्रोथ भी करनी है।
हर अलग अलग सेल को पता है कि उसकी क्या फंक्शंस परफॉर्म करनी है। आई सेल है तो उसे पता है मुझे क्या करनी है, बट stem cell को अभी तक ये पता नहीं है मेरी जीवन की पर्पस क्या है, मेरी जीवन की उद्देश्य क्या है। जैसे ऐसे समझ सकते हैं, stem cell वो बच्चा है ना, जैसे कि मान लो ये प्ले स्कूल में है, stem cell play school में है और इसे पता नहीं, आप इससे पूछा कि अच्छा बताओ बाबू तुम क्या बनेगा, तो एक्चुअली वो बच्चे तो आपको कुछ नहीं बताएगा, बट उसके फादर क्या बताएंगे, इसमें एबिलिटी है, इसमें पोटेंशियल है, ये कुछ भी बन सकता है, because उसके सामने अभी पूरी दुनिया की हर सारे हर एक अपॉर्चुनिटी खुली हुई है। तो उसी तरीके का stem cell है जो कर तो सकता है सब काम, तो इसके पास have the ability to differentiate, differentiate मतलब बनना, कई तरह का, differentiate into many different functionally specialised cell. ये परफेक्ट इस तरीके का जो पार्टिकुलर जैसे किडनी सेल है, जैसे लीवर सेल है, इस तरीके का बन सकता है, बट अभी इसे पता नहीं है कि इसे कैसा बनना है। और इसको बनाने के लिए हमें एक्सटर्नल फोर्स देना होगा कि ठीक है तुम इस डायरेक्शन में जाओ, तुम्हें डॉक्टर बनना है तो तुम्हें पार्टिकुलरली क्लास एट से ही नाइन से ही बायोलॉजी पे अधिक फोकस करवाएंगे, आप वो उस पर एक्सटर्नल फोर्स दे के आप उसे कर रहे हैं। तो सेम हम stem cell के क्या करते हैं, हम जैसा सेल बनाना चाहते हैं उस तरीके का क्या करेंगे, इसको जो है स्टिमुलस देंगे, फोर्स देंगे और जाके ये जो है अपने आप को कन्वर्ट करेगा पार्टिकुलर सेल में। Third property, have the ability to divide and make more of themselves. आप इसके पास और ये भी एबिलिटी है कि एक stem cell से आप कई सारे सेल बन, इसको बोलिए बनाने के लिए ये बना देगा आपको। और यही एक एप्लीकेशन जस्ट लाइक कि इसके पास एबिलिटी टू डिवाइड और मोर ऑफ देमसेल्फ बना सकता है, तो आपको लग रहा होगा कि क्लोनिंग में कहीं ना कहीं ये मुझे हेल्प कर सकता है। अब थोड़ा सा हम देखते हैं नॉर्मल सेल और stem cell में क्या डिफरेंस है। तो नॉर्मल सेल जो हमने पढ़ा था, जहाँ से कि हमारी जीवन की शुरुआत हुई थी, कि दो सेल इसके लिए रिस्पॉन्सिबल था, एक तो स्पर्म सेल था और एक ओवम था। जब ये दोनों आपस में मिलती है, जब इस, स्पर्म सेल आपस में इसमें आके इसमें मान लो मीट करी, तो क्या होगा कि यह इस चीज़ को हम लोग बोलते थे जायगोट। और जैसा कि आपको पता था, हम लोग स्टार्टिंग लेक्चर में ही किए थे, जहाँ से कि मेरी पूरी Biotechnology स्टार्ट थी, कि स्पर्म में 23 नंबर ऑफ क्रोमोसोम होता है और ओवम में भी 23 नंबर ऑफ क्रोमोसोम था। क्रोमोसोम क्या था? Chromosome is the entire constitution of our body, कि हमारे बॉडी की शेप किस तरह होगी, आईज किस तरह होगी, हेयर किस तरह होगी। तो हमारा इससे बन गया जायगोट। तो जायगोट में जो है 23 क्वालिटी आया फ्रॉम कहाँ से, फादर साइड से, और 23 क्रोमोसोम्स आया हमारे, हमारे पास मदर साइड से। तो टोटल हो जाती है 23 इंटू टू, यानी कि ये हो गई आपको 40 six number of chromosome. और इस 46 नंबर ऑफ क्रोमोसोम को जब हम लोग ओपन कर दे, पूरी की पूरी ओपन कर दे, तो इसमें से हमें कुछ जगह मिला कोडिंग रीजन, जहाँ पे कि हमारी इंफॉर्मेशंस लिखी हुई थी, हमारी हेरिडेटरी प्रॉपर्टी लिखी हुई थी कि हमें हमारा बॉडी किस तरह से बनेगा। तो ये जो कोडिंग वाला रीजन था इसे हम लोगों ने बोला था जीन। और इस तरह की टोटल जीन हमारे बॉडी में कितनी है, तो ऑलमोस्ट that is 20,000 gene है। यह सिर्फ एक सेल की हम लोग बात कर रहे हैं, जो जायगोट सेल बना है वो जायगोट अपने पास 20,000 जीन लेके आया है। अब क्या होगा, जैसे जैसे हम लोग बड़े होते जाएंगे, हम लोग बड़े मतलब कि हमारा ये जायगोट वाला सेल जो है ग्रो करेगा, ग्रोथ के बाद इसमें होगा डिफ्रेंसिएशन, ये सेल बटेगा आपस में दो पार्ट्स में, फिर इसमें डिफ्रेंसिएशन होगा, फिर तो सेल डिवीजन करते जाएगा और कई तरह की न्यू सेल फॉर्म करते चले जाएगी। मान लो सेल वन बनाया, cell two, cell three, up to dot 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 N types of वो सेल बना देगा। तो हर सेल में कितना जीन होगा, क्योंकि यही सेल है और सेल जब बन रहा है तो इस सेल में भी कितना, इसमें भी ट्वेंटी थाउजेंड जीन होगा, इसमें भी ट्वेंटी थाउजेंड जीन होगा, इसमें भी ट्वेंटी थाउजेंड। जितनी नई सेल बनेगी, चाहे वो हज़ार लाख करोड़ सेल बनाए, सब में नंबर ऑफ जीन तो सेम जाएगा, बिकॉज डीएनए सेम जा रहा है, वो डिफ्रेंशिएट करेगा तो जीन उसको भी उतना नंबर ऑफ कॉपी दे देगा। तो अब मान लो मेरे पास एक सेल को देखते हैं कि वो किस तरह से बिहेव कर रहा है। मान लो सेल वन था, इसके पास ट्वेंटी थाउजेंड जीन था, बट इस सेल को बॉडी ने कहा कि तुम्हें बनाना है मान लो किडनी। तो इस बीस ट्वेंटी थाउजेंड जीन को जब सेल ने स्टडी करना मान लो स्टार्ट किया होगा कि किडनी, किडनी बनाने के लिए किस जगह इंफॉर्मेशन लिखी हुई है, हमको इसके किडनी में स्टोन डालना है या नहीं डालना है, ये सारी चीज़ जो प्रॉपर्टी मान लो ये यहाँ पे लिखी हुई थी इस वाले पोर्शन में। तो पूरी की पूरी जीन में से क्या करेगा सेल, इतने वाले पार्ट को वो एक्टिव रखेगा और बाकी रेस्ट ऑफ पार्ट को बोलेगा कि तुम साइलेंट रहो, अभी तुमको कुछ नहीं करना है, मुझे बस अभी इसकी काम है, ठीक है। तो किडनी क्या करेगा, ओनली इतनी सारी सेल को, तो दिस सेल क्या करेगा, चूंकि इसके पास specific gene out of twenty thousand gene में से बस उतनी सी जीन सेलेक्ट करेगा जिससे कि पता है इसे किडनी बनाया जा सकता है, उस जीन को ये टर्न ऑन कर देगा, मतलब उसकी जो है ग्रोथ को फास्ट कर देगा। एंड जितनी रिमेनिंग चीज़ जो था रेस्ट ऑफ जीन को क्या करेगा, ये सेलेक्टिव जीन को साइलेंट कर देगा, बोलेगा तुम टर्न ऑफ हो जाओ, तुम्हारी अभी ज़रूरत नहीं है। और इस बेसिस पे आफ्टर सम टाइम ये ग्रोथ हो जाएगा किडनी में। इसी तरीके से दूसरा सेल हो सकता है लीवर सेल कोई होगा, लीवर सेल को बोलेगा अपना, फिर वो जीन को स्टडी करेगा कि देखेगा लीवर सेल बनने का इन्फॉर्मेशन कहाँ है, उस लीवर सेल को क्या करेगा, एक्टिवेट करेगा, रेस्ट ऑफ जीन को वो सेलेक्टिवली ऑफ कर देगा। बोन को कहाँ बनाना है, बोन वाले जीन को। इस तरीके से कंप्लीट ऑर्गेन आपका क्या होता है, विद इन नाइन मंथ ये कंप्लीट आपका डेवलप हो जाएगा। और इन सभी ऑर्गेन के कंपाइलेशन से एक कंप्लीट बॉडी का जन्म होता है।
जब हम लोग स्टार्ट किए थे तो हमारे पास वन सेल था और जब फाइनली हमारा बॉडी कंप्लीट बना तो यहाँ से यहाँ तक के प्रोसेस में हमारे बॉडी में 50 ट्रिलियन सेल्स आ चुका है। कितना? 50 ट्रिलियन सेल। और इस प्रोसेस को from cell to organ, cell to different types of organ जो बना, इस चीज़ को कहते हैं सेलुलर डिफरेंशिएशन। डिफरेंशिएशन मीन्स कई तरह के सेल में डिफरेंशिएट हो जाना, कई तरह के सेल में फॉर्म होना, दैट इज सेलुलर डिफरेंशिएशन और सेल डिफरेंशिएशन। और इसका नाम है डिफरेंशियल जीन एक्सप्रेशन। हर जीन अपने आप को डिफरेंटली क्या कर रहा है, एक्सप्रेस कर रहा है। अब इसकी, अ, अब देखते हैं कि इसके इन्वर्स में या इसकी जस्ट अपोजिट stem cell कैसा है। जैसे इन सभी सेल को पता था कि मुझे जीवन में क्या करना है, जैसे इसे मान लो पता है कि मुझे डॉक्टर बनना है, इसे बन, पता था मुझे इंजीनियर बनना है, इसे ias बनना है, बट stem cell को कुछ पता ही नहीं है, जीवन में कोई इसका उद्देश्य नहीं है। तो any cell which doesn't know which gene have to express और which gene have to off, इसे नहीं पता है कौन सी जीन को, जीन को ऑन करनी है और कौन सी जीन को ऑफ करनी है। जब यही नहीं पता है तो क्या होगा, देयरफॉर नो फंक्शनल मैच्योरिटी। तो हम लोग क्या करेंगे इसके लिए, एक्सटर्नल फोर्स इन लाइब्रेरी में इसे, इसे लैब में हम एक्सटर्नल फोर्स प्रोवाइड करेंगे जिसकी वजह से इसकी सेल डिफरेंशिएशन होगी। मान लो ये कोई stem cell था, ये stem cell ग्रोथ होके इस तरह से दो पार्ट में बना, ये हो सकता है क्या और ग्रोथ हुआ फिर बना, ये दो पार्ट में बटा, ये दो पार्ट में गया। तो ये stem cell बोन सेल भी बन सकता है, नर्व सेल भी बन सकता है, muscle cell, blood cell, RBC, कुछ भी बन सकता है। बट हमें जो बनानी होगी उसके लिए हमें जो है एक्सटर्नल फोर्स की ज़रूरत होगी। अब हम लोग देखते हैं टाइप्स ऑफ stem cell. देखो हम लोग मेजरली stem cell को दो बेसिस पे पहले तो डिवाइड करते हैं, on the basis of potential और on the basis of origin. Potential मतलब क्या कि कोई मान लो पार्टिकुलर आपका ये stem cell है, ये आपको कितनी cell different different types of cell दे सकता है, उसकी पावर कितनी है। और अनदर बेसिस जो डिफ्रेंशिएट करते हैं हम इसे on the basis of origin, कि आप किस जगह की सेल और टिश्यू लेके आप जो है फिर आप उस stem cell से अनदर सेल डेवलप करते हो। तो सबसे पहले देखते हैं on the basis of potential हमारे पास जो stem cell है उसका सबसे पहला है टोटीपोटेंट stem cell. देखो इसका नाम ही एग्जैक्ट क्लियर है कि इसका फंक्शंस क्या होगा, कि टोटीपोटेंट मतलब हो क्या है, टोटी, टोटी मतलब होता है total potential, potent means potential. तो ऐसा stem cell जिसके पास टोटल पोटेंशियल हो, मतलब क्या वो हर कुछ आपके बॉडी में बना सकता है, that is known as totipotent stem cell. तो any stem cell, SC अब जहां भी यूज होगा सुप्रीम कोर्ट नहीं समझना है, that is stem cell. Any stem cell that can differentiate into all the cell types of the body along with cell that makes up extra embryonic membrane. ये क्या है एक्स्ट्रा एम्ब्रायोनिक मेम्ब्रेन, इसे हम लोग देखते हैं एक डायग्राम से। देखो <clears throat> हमारे बर्थ का स्टार्ट कहाँ से सबसे पहले तो होता है? जायगोट से। डे वन में जो है क्या, <clears throat> डे वन में फर्स्ट स्टार्ट हुआ, बता हम लोग कई बार बात कर चुके हैं। This one is sperm cell, sperm cell plus ovum जाके जब मिलता है तो ये दोनों के मिलने से क्या बनता है? जायगोट बना। और ये सपोज कर लो कि जायगोट बनने का ये डे वन था। फ्रॉम फर्स्ट डे वन से फोर्टीन्थ, फोर्टीन्थ डे तक के पीरियड को, इस पीरियड को हम लोग कहते हैं प्री एम्ब्रायोनिक फेज। अभी तक यहाँ पे एम्ब्रायो नहीं बना है, तो ये बात कर रहे हैं प्री एम्ब्रायोनिक फेज। फोर्टीन डेज क्या होता है? ऑन द फोर्टीन्थ डेज यहाँ पे बनता है ब्लास्ट्यूला। ब्लास्ट्यूला मतलब क्या होता है? ये जो आपका जो, ये जो यहाँ पे आपके पास जायगोट बना था, ये जायगोट में फर्स्ट बार क्या होगा, जितनी सेल और नया नया सेल बन के इसको पहले तो चारों साइड से कवर करेगा। This is known as blastula. और सेम डे, अ, इसी फोर्टीन्थ डे पे एक और काम होगा कि ये जो है ना, ये blastula implanted in mother's uterus, अब ये यूटेरस में चला जाएगा। फ्रॉम फोर्टीन डेज से टू मंथ के पीरियड को हम लोग कहते हैं एम्ब्रायोनिक फेज। एम्ब्रायोनिक फेज मतलब क्या, अब इसमें से हर सेल को ये मकसद मिल जाएगा, अंदर में जितनी भी सेल पार्टिकल्स हैं, कि उसे पता चलेगा कि तुम्हें करना क्या है जीवन में। तो ये किसी को आई बनना होगा, किसी को हार्ट बनना होगा, किसी को किडनी बनना होगा। तो इस टू मंथ के पीरियड को हम लोग कहते हैं एम्ब्रायोनिक फेज, जहाँ पे कि परफेक्ट सेल डिवीजन होगा, जिसमें हर सेल को पता है कि उसे बनना क्या है। तो इस बेसिस पे यहाँ पे हमारा सारा ऑर्गेन बनना ऑलमोस्ट स्टार्ट हो चुका है। And after from two month to nine month में क्या होगा, this stage is known as fetal stage. Fetal stage में क्या होता है, ऑलमोस्ट क्या होता है, कंप्लीट इनर बॉडी कंप्लीट हो जाता है। एंड यहाँ से, अ, ये जो है इस पार्ट को कहते हैं प्लासेंटा, जो कि ये बच्चे मदर के वोम्ब से अटैच रहती है। और इस प्लास, ये जो प्लेसेंटा होती है पोरस होती है, और इससे क्या होता है, ब्लड सप्लाई फ्रॉम मदर, और इसी ब्लड से बच्चे को सभी कुछ की, अ, जितनी भी न्यूट्रिएंट्स की ज़रूरत होती है वो सारा न्यूट्रिएंट इसे इस प्रोसेस से इस बच्चे को मिलता है। और एग्जैक्ट नाइन मंथ से थोड़ा सा कुछ दिन आगे पीछे हो सकता है, उसके बाद नन्हा मुन्ना राही का जन्म होता है। तो ये प्रोसेस है हमारे पास कि कैसे फ्रॉम जायगेट, जायगोट से एक न्यू बेबी का जन्म होता है। तो इसमें से जो आप जो ये चीज़ देख रहे हैं ना, कि ये जो हमारे पास जो सबसे पहले ये जो बना था मेरे पास आउटर, ये सेल मेम्ब्रेन बना था, ये सेल मेम्ब्रेन बर्थ के बाद क्या करते हैं, बच्चे का जो है इस पार्ट को यहाँ से कट कर देते हैं, और उसके बाद जो है क्या, ये वाला चीज़ जो था मेरे पास एक्स्ट्रा एम्ब्रायोनिक मेम्ब्रेन, ये जो मेम्ब्रेन है इस मेम्ब्रेन को हम लोग कट करके क्या कर देते हैं, हटा देते हैं।
इस मेम्ब्रेन की उसके बाद कोई ज़रूरत नहीं होती और बेबी बाहर आ जाता है। इस पार्ट को जो हम लोग ही कहते हैं एक्स्ट्रा एम्ब्रायोनिक मेम्ब्रेन, ये बना कहाँ से? ये एक्स्ट्रा एम्ब्रायोनिक मेम्ब्रेन यही जो आउटर वाला जो सबसे पहली बार जो बना था, ये यही पार्ट है। तो इस सेल में ये पोटेंशियल था कि ये इससे आप जो है हर कुछ बना सकते हैं। That is the example of totipotent stem cell. Now see this, that's ये जो हमारे पास था, जो, जो आउटर सेल मास जो मेरे पास जो ये मेम्ब्रेन बना था, इस मेम्ब्रेन को हम लोग कहते हैं trophoderm, that is outer membrane. और यही ट्रोफोडर्म क्या जाके बना, trophoderm becomes extra embryonic membrane और एक्स्ट्रा एम्ब्रायोनिक टिश्यू। जैसे ही बेबी का जन्म होगा हम इसे क्या कर देते हैं, कट कर देते हैं। और ये जो यहाँ पे जो इनर सेल मास था, जो अंदर में जो जितनी सारी फिर सेल की डेवलपमेंट हो रही थी मैचुरेशन के बाद, ये डेवलप होके बनता है, बन जाता है आपका न्यू बेबी में कन्वर्ट हो जाता है। तो ये होल प्रोसेस थी। तो ये जो एक्स्ट्रा एम्ब्रायोनिक मेम्ब्रेन और टिश्यू है, it has the capacity, because इसी जगह से स्टार्ट हुआ तो इससे आपका कंप्लीट ऑर्गन बन गया। अब एक बार फिर टोटीपोटेंट का डेफिनेशन पढ़िए, कहता है क्या, any stem cell that can differentiate into all the cell types of any body along with cell that makes up the extra embryonic membrane। ठीक है, नेक्स्ट है कि टोटीपोटेंट सेल का एग्जाम्पल्स क्या हो जाएगा। टोटीपोटेंट सेल का एग्जाम्पल जैसे कि हमारा ये जो जायगोट है, जायगोट अप टू कहता है एट टू सिक्सटीन डिवीजन जो है, इसे हम लोग टोटीपोटेंट सेल कहते हैं। After eight to, uh, eight to sixteen division के बाद जायगोट क्या होता है, उसे एक पार्टिकुलर मकसद मिल जाता है। देन आफ्टर वो टोटीपोटेंट नहीं रहेगा, बिकॉज उसे पार्टिकुलर मकसद पता चला तो वो ओनली आई सेल आई में ही कन्वर्ट होगा, हार्ट हार्ट में ही कन्वर्ट होगा, ऑल द सेल टाइप्स में नहीं जा सकता है। तो ये जो जायगोट होगा after eight to sixteen division, eight to sixteen मतलब क्या, ये फर्स्ट था, फर्स्ट से ये, ये दोनों सेकेंड डिवीजन हुआ, सेकेंड से ये दोनों फिर थर्ड हुआ, तो सिक्सटीन डिवीजन तक हम जायगोट को बोल सकते हैं totipotent cell. And after that क्या होता है, but after sixteen division their function is fixed from particular type of organ, उसे पार्टिकुलर काम मिल गया वो ही करेगा। And because eight to sixteen division may be potential that zygote differentiate into two totipotent cell. एक चीज़ और ध्यान में रखनी है क्या, इस 8 टू 16 डिवीजन में एक जाइगोट कभी-कभी क्या होता है, वो दो टोटीपोटेंट सेल में डिफ्रेंशिएट हो जाता है। मतलब एक ही जाइगोट दो जाइगोट बन जाएगा। कैसे, मान लो ये जाइगोट था और सेल डिवीजन हुआ, ये दो पार्ट में इनिशियली में ही मैच्योर मतलब डिफ्रेंशिएट किया, और ये दोनों बॉडी, ये जो दोनों सेल है दोनों में ये पोटेंशियल अभी भी है कि ये पूरी की पूरी बेबी को जन्म दे सकता है। जब ट्विंस जन्म होता है बच्चे में, जुड़वा बच्चे जन्म होते हैं, तो वो कैसे होता है, मान लो स्टार्टिंग में ही क्या हुआ, मेरा जायगोट ही दो पार्ट में ब्रेक कर गया, ब्रेक नहीं किया, वो मैच्योर करके सेल डिवाइड हुआ, तो ये वाला सेल क्या हो जाएगा, फिर ये जब बटेगा तो ये दो दो पार्ट होगा, इसकी दो दो होगी, तो क्या हुआ, इससे चार बना। फिर ये वाला अपना अलग वे में ग्रोथ होना शुरू हो जाएगा, इससे क्या होगा, एक कंप्लीट बेबी जन्म ले लेगा, और इससे क्या हो जाएगा, इससे भी एक कंप्लीट बेबी जन्म ले लेगा। तो दिस, और यहाँ से जो दोनों बच्चे का जन्म होगा वो बच्चे का जन्म होगा, उसे बोलेंगे मोनोजाइगोटिक ट्विंस। मतलब दोनों बच्चे का जेंडर क्या होगा, सेम होगा। क्यों सेम हो रहा है, बिकॉज क्या था कि जिस समय ये जायगोट बन रहा था उस समय ही एक पार्टिकुलर स्पर्म सक्सेस हुआ था इस ओवम में जाने के लिए, और इस पार्टिकुलर स्पर्म की मान लो क्रोमोसोम जो भी कुछ भी होता, जैसे 22 प्लस मान लो एक्स होता, तो और ओवम का तो फिक्स है, इसका तो हमेशा एक्स ही रहेगा, इसका हो सकता था 22 प्लस एक्स और 22 प्लस प्लस वाई हो सकता था, बट यहाँ से सपोज करो एक्स आया, तो इसका मतलब क्या है, एक्स और एक्स मिला, तो ये जो यहाँ पे जो इसकी जो ये जायगोट की जो अब जो सेक्स होगी वो क्या होगी, जायगोट की सेक्स फीमेल होगी, ये गर्ल चाइल्ड की जन्म होगी। तो ये अभी भी तो सेम है, इसमें नया स्पर्म तो ऐड हुआ नहीं है, तो ये अभी भी यहाँ पे क्या होगा, फीमेल होगा। और ये फिर डेवलप हुआ तो दोनों बच्चे का जन्म यहाँ से क्या हो जाएगा, ये फीमेल हो जाएगा। बट कंसीडर कर, लेकिन जब हम वो कैसे देखते हैं कि जिस समय बच्चे का जन्म जो है क्या दो अलग-अलग जेंडर भी होता है, मतलब एक लड़का एक लड़की ट्विंस हो, तो उसकी कंडीशन इसी जगह चेंज अलग हो जाती है। क्या कि ये जो एग सेल था ना यहाँ पे, उसका कंडीशन कैसे होगा उसे ऐसे देखो यहाँ से। मान लो क्या था कि अभी मेरे पास क्या है कि जो हर मंथ क्या होता है, फीमेल के बॉडी से, वुमेन के बॉडी से वन ओवम सेल निकलता है, एक सेल, ये, ये जनरल केस में होता है। बट कभी-कभी क्या होता है, इन रेयर केस में जो है क्या, वुमेन के बॉडी से दो ओवम रिलीज हो गया और स्पर्म की संख्या तो आ, करोड़ों में निकलती है, तो क्या हो गया कि एक स्पर्म इसके पास चला गया, एक स्पर्म इसके पास चला गया। ये विद इन सेम टाइम में हो रहा है कि एक मंथ के अंदर ही वुमेन ने दो एग को फट दे दिया। तो ये इसमें क्या हो जाएगा कि ये जो दोनों स्पर्म आके अब इसमें मिल गया, तो हो सकता है इस स्पर्म का जो क्रोमोसोम होता 22 प्लस एक्स और इसका 22 प्लस वाई, अब जब ये फिर क्या हो जाएगा, ये बन गया, अब आपका बनेगा जायगोट वन, ये जायगोट टू, दोनों जब पार्टिकुलरली ग्रोथ डिफ्रेंशिएटली अलग-अलग करेगा तो एक फीमेल का और एक मेल का करेगा, तो वो कंडीशन बिल्कुल डिफरेंट है। हम लोग बस यहाँ पे ये बात कर रहे हैं क्या, इन केस कभी ऐसा पॉसिबल हो सकता है कि हमारा जो है ना, कभी पॉसिबल हो सकता है हमारा जायगोट क्या होगा कि आवर जायगोट ही, आ, ये कर जाए कि आवर जायगोट ही वो दो पार्ट में डिफ्रेंशिएट कर जाए, देन आफ्टर जो बच्चे का जन्म होगा वो ट्विंस जन्म होगा। ये कब, इसलिए हम लोग बोल रहे हैं क्या कि एट टू सिक्सटीन डिवीजन तक, यदि इस समय तक जायगोट में कितनी भी डिवीजन हो जाए तो उसके पास इतनी पॉसिबिलिटी है कि वो कंप्लीट नया ऑर्गेन बना दे। So that's why thus totipotent stem cell can be used in the cloning. तो आपको लग रहा है कि इसका एप्लीकेशन कहीं ना कहीं जब ये, यदि हम टोटीपोटेंट सेल कहीं से अवेलेबल कर ले और टोटीपोटेंट सेल हमें मिल गया, उससे तो हम कंप्लीट बॉडी बना ही सकते हैं। तो यदि आपके ही बॉडी का सपोज कर लो ये, ये आप है, आपके बॉडी का ही यदि क्या हो गया, डॉक्टर को टोटीपोटेंट सेल मिल गया तो क्या करेगा, आपका ही फोटोकॉपी बन जाएगा। फिर आपका क्या होने वाला होगा कि जब आपको मान लीजिए डेथ की टाइम आएगी, फिर क्या किया जाएगा, टोटीपोटेंट सेल निकाल के फिर से एक नया आदमी बना दिया जाएगा। तो इससे क्या हो जाएगा, इंसान कभी ख़त्म ही नहीं होगा। क्या ये, अ, सिर्फ पेपर पे है या रियलिटी में भी ऐसा हो सकता है? ऑब्वियसली रियलिटी में भी हो सकता है, बट अभी दुनिया में कहीं पे भी इसे अलाउ नहीं किया गया है ह्यूमन क्लोनिंग को। ह्यूमन क्लोनिंग बैन है, हाँ, बट बहुत सारे पेट को, बहुत सारे आपके ऑर्गेन को अब क्या किया जाता है, क्लोन कर लिया जाता है by the help of totipotent cell. Totipotent cell की हम लोग हेल्प तब लेंगे जब हमें एग्जैक्ट पूरी की पूरी बॉडी को ही कॉपी करने का हो। हो सकता है कि हम क्या करना हो, हमें इसमें से मान लो सिंपली हमें लंग्स की फोटोकॉपी बनानी हो, आपकी लंग्स ये मान लो ख़राब हो गई है, सेम ऐसा ही लंग्स आपको चाहिए जो कि हेल्दी लंग्स हो, तो उसे हम लोग डेवलप कर सकते हैं। उसके लिए हम टोटीपोटेंट सेल नहीं लेंगे, इससे कम पावरफुल सेल लेंगे। टोटीपोटेंट मतलब टोटल पावर है, हर कुछ बन सकता है। तो इसलिए अब देखते हैं next type of stem cell, pluripotent stem cell. देखो प्लूरीपोटेंट stem cell बस थोड़ी सी डिफरेंस है टोटीपोटेंट stem cell से। क्या प्लूरीपोटेंट भी क्या करेगा, all the cell types of body बनाएगा, but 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 no extra embryonic membrane. देखो यदि एक्स्ट्रा एम्ब्रायोनिक मेम्ब्रेन बन गया तब तो फिर से पूरी की पूरी न्यू बेबी ही बन जाएगी। एक्चुअली यहाँ क्या हो रहा था, मेरा जितना सारा इनर सेल मास था इससे पूरी पूरी कंप्लीट मेरी बॉडी बन गई, बट ये जो बाहर की जो ट्रोफोडर्म थी, ट्रोफोडर्म किसमें बना जाके, एक्स्ट्रा एम्ब्रायोनिक मेम्ब्रेन, और यही एक्स्ट्रा एम्ब्रायोनिक मेम्ब्रेन बना तो क्या हुआ, ये मदर के वोम में से जो है कि ये जिसको हम प्लेसेंटा कहते थे, ये क्या हो गया, ये कनेक्ट हो गया मदर से, और कनेक्ट होने के बाद इसके, इसको सब कुछ मिलने लगा तो एक न्यू बेबी बन गया।
But inner cell mass में ये कैपेसिटी क्या था, ये आई बन सकता है, ये हार्ट बन सकता है, ये किडनी बन सकता है, एक्सेप्ट, एक्सेप्ट क्या हमें छोड़नी है, एक्स्ट्रा एम्ब्रायोनिक मेम्ब्रेन। तो ऐसा stem cell जो क्या करे, all the cell types of body बना सके but no extra embryonic membrane. अब मान लो प्लूरीपोटेंट सेल हमारे पास एक प्लूरीपोटेंट सेल है, ये लीवर भी बना सकता है, ये किडनी भी बना सकता है, ये ब्रेन भी बना सकता है, हर कुछ बना सकता है, but no extra embryonic membrane. मतलब अब देखो बना तो ये हर कुछ सकता है, लेकिन अब चाहिए कि आपको क्या चाहिए। जैसे मान लो आपको चाहिए हार्ट चाहिए होगा, तो हार्ट बनाने के लिए हम लैब में क्या करेंगे, particular type of special chemical environment में इस सेल को रखेंगे, जिसमें से कि क्या होगा, इन सभी कैरेक्टर को मान लो क्या किया हमने, इसको साइलेंट कर दिया और हार्ट बनने की जो, जो मेरे पास इसमें क्वालिटी थी उसे अप कर दिया। तो क्या होगा उसके बाद ये प्लूरीपोटेंट सेल हार्ट बन जाएगा। हमें लीवर चाहिए तो हम उस तरह का केमिकल इन्वायरमेंट में इसे प्रिपेयर करेंगे। इसकी एप्लीकेशन कहाँ है प्लूरीपोटेंट stem cell की, तो pluripotent stem cell PPSC could be used for regenerating tissue. जैसे मान लो एग्जाम्पल कि क्या हुआ, कहीं पे कोई आर्मी है, आर्मी के जवान है, उसको मान लो किसी हाथ में क्या हुआ, हैंड ग्रेनेड फट गया, तो उसकी हैंड जो है क्या अब काम नहीं कर रही है। तो हम ये पॉसिबल हो सकता है उसके प्लूरीपोटेंट सेल लेके हम एक न्यू हाथ लगा सकते हैं, नया हाथ ही हम बना सकते हैं, हैंड बना सकते हैं अपने लैब में। तो ये सभी चीज़ एग्जाम्पल हो सकता है। और प्लूरीपोटेंट सेल का एग्जाम्पल है I C M, inner cell mass, जो इनर सेल मास से ही हमारे बॉडी की हर एक ऑर्गन बनती है। तो inner cell mass is the pluripotent stem cell. Next is multipotent stem cell, M, M P S C, M P S C, multipotent stem cell. देखो मल्टीपोटेंट सेल क्या करता है, it can differentiate into many cell types which are related in function. देखो मेनी सेल था, इससे पहले हमने जो पढ़ा प्लूरीपोटेंट ये ऑल था। ऑल और मेनी में थोड़ी ये डिफरेंस होती है, ऑल मतलब ऑल सब कुछ, बट मेनी मतलब क्या होता है, समथिंग, कुछ ही, not all. तो ये बना सकता है many cell but not her cell बना सकता है। और ये जो भी यदि multi M P S C multipotent cell किसी पार्टिकुलर जगह का होगा तो वो कोई पार्टिकुलर बस उसी से रिलेटेड फंक्शन करेगा। एग्जाम्पल सोचो कि ये हमारा बोन है, बोन में यहाँ पे जो बोन के अंदर होता है, जब हम लोग चिकन खाते हैं तो जो आपको अंदर वाला पार्ट जो ब्राउन कलर का होता है, that part is spongy tissue, जिसको कि बोन मेरो कहते हैं। ये बोन मेरो क्या है, ये बोन मेरो मेजरली काम करता है ब्लड बनाने का।
It is primarily made up of, ये जो बोन मेरो बना होता है एच एस सी का, एच एस सी मतलब क्या होता है, which is nothing but M P S C. H S C मतलब हीमोपोएटिक stem cell, मतलब ये जो चीज़ है ये haemopoietic stem cell is a multipotent stem cell. मतलब मल्टीपोटेंट stem cell का मेरा एग्जाम्पल है एच एस सी, मतलब जस्ट एक नाम है इसका कि एच एस सी इसको हम लोग कहते हैं, haemopoietic stem cell which is a multipotent stem cell. इसका मतलब है ये क्या करेगा, वो हर तरह का मिनी सेल बना सकता है जो कि रिलेटेड इन फंक्शन हो। अब मान लो ब्लड से रिलेटेड फंक्शन कितनी हो सकती है, ब्लड से जुड़ा हुआ stem cell जो है वो तो आरबीसी बनाएगा या तो या तो डब्ल्यूबीसी बनाएगा या फिर प्लेटलेट्स बनाएगा, यही तीन काम हो सकता है ना। तो हम या हीमोपोएटिक सेल के पास ये कैपेसिटी है, वो आरबीसी बना देगा, प्लेटलेट्स बना देगा और डब्ल्यूबीसी बना देगा। और डब्ल्यूबीसी का भी स्पेशल टाइप्स होता है क्योंकि वो, वो भी ब्लड से रिलेटेड है, जैसे न्यूट्रोफिल्स। न्यूट्रोफिल्स मतलब मैक्रोफाज, याद है मैक्रोफाज हम लोग कहाँ पढ़े थे, जब हम लोग कार टी सेल थेरेपी पढ़ रहे थे कि एक कैंसर वाले सेल को ट्रीट कर रहे थे, तो उसके उस हमने क्या किया था, उसके कैंसर सेल को बांध के रखा और उसके बाद मेरे शरीर का इनर बैक्टीरिया ही आया मैक्रोफाज और उसको खा के ख़त्म कर दिया। तो हम न्यूट्रोफिल भी बना सकते हैं। लिम्फोसाइट जो कि बी सेल और टी सेल होती है वो भी हम बना सकते हैं, मोनोसाइट्स बना सकते हैं, बेसोफिल, इशिनोफिल्स, बट ये तीनों नाम याद नहीं रखनी है, न्यूट्रोफिल और लिम्फोसाइट्स को याद रखनी है। तो इसका मतलब हम कह सकते हैं कि दस एक हीमोपोएटिक सेल से हमने क्या किया, हमने बनाया so many different types of functionally specialised cell जो कि एक तरह का फंक्शन में स्पेशलाइज्ड था, that is known as multipotent stem cell, but they are all क्या था एंड रिलेटेड इन फंक्शन था। Then they, they function as team, वो सभी एक टीम की तरह काम किया, called blood stem cell which is meant by many different cell related in function. <clears throat> But अब देखो समस्या कहाँ आती है कि हो सकता है कुछ पीपल को जो है, सम पीपल के पास ये जो बोन मेरो बनाने वाली हीमोपोएटिक stem cell है ना, वो जेनेटिकली डिफेक्टिव हो जाए। बर्थ के ही समय में क्या हो गया होगा कि कुछ जीन में प्रॉब्लम हो गया, कुछ इंटेंगलमेंट हो गया होगा, कुछ भी प्रॉब्लम हो सकती है या बर्थ के बाद हो सकती है कि हुआ क्या उस पर्सन में अब ये हीमोपोएटिक सेल जो है क्या ब्लड नहीं बना पा रहा है, वो जेनेटिकली डिफेक्टिव हो गया है। तो ऐसे पर्सन को हो जाता है ल्यूकेमिया डिजीज, जो कि एक तरह का कैंसर है, या फिर एक दूसरी और डिजीज हो सकती है जिसे थैलीसीमिया कहते हैं। थैलीसीमिया में क्या होता है, आरबीसी ही नहीं बनता है। <coughs> सॉरी, <coughs> तो ल्यूकीमिया एंड थैलीसीमिया डिजीज हो जाता है जब हमारा haemopoietic stem cell genetically defective हो जाता है। तो इसका सॉल्यूशन क्या है? इसका सॉल्यूशन है मेडिकल साइंस में बोन मेरो ट्रांसप्लांट। आपने कई बार सुना होगा नाम बोन मेरो ट्रांसप्लांट। तो बोन मेरो ट्रांसप्लांट में हम लोग क्या करते हैं, <clears throat> हमें हम बोरो करते हैं बोन मेरो टिश्यू को फ्रॉम समवन एल्स, जो एक ऐसे हेल्दी पर्सन से हमें क्या चाहिए होगा, बोन मेरो चाहिए होगा। हम बोन मेरो दे देंगे, उसके बाद क्या हो जाएगा, क्या उसके बॉडी फिर से बनाने लगेगा। बट ये जर्नी इतनी आसान है नहीं कि सिंपली हम कहीं से बोन मेरो ढूंढ के ले आए और दे दे। प्रॉब्लम क्या होगा, बोन मेरो नॉट लाइक आपका जैसे कि आप किसी से ब्लड लेते हैं उस तरह से नहीं है कि ब्लड ग्रुप मैच किया ले आया। बोन मेरो जब हम लेते हैं तो उसके लिए हमें जो सबसे ध्यान रखनी होती है उसका सरफेस एंटीजन, और हम लोग इससे पहले के लेक्चर में पढ़ लिए हैं, यदि हमारे सेल का सरफेस एंटीजन और किसी फॉरेन पर्सन से हमने मान लो बोन मेरो लिया, उसका सरफेस एंटीजन तो मैच करेगा नहीं, और जब ये मैच नहीं करेगा तो हमारा बॉडी क्या इसको रिएक्ट करेगा, हमारा बॉडी बोलेगा अरे ये तो अपना आदमी नहीं है, ये फॉरेन आदमी है, और इसको मारना शुरू कर देगा, और इससे अंदर हमारे बॉडी की अपनी ही इम्यूनिटी क्या करेगा, इस सेल को मार के ख़त्म कर देगा, किल कर देगा। तो अब हमारे पास तब तब सॉल्यूशन क्या बचता है, हम ऐसा बोन मेरो ढूंढे जिसके पास सेम सरफेस एंटीजन हो। तो ऐसा पॉसिबिलिटी दो कंडीशन में हो सकती है, बट दोनों भी सॉल्यूशन में नहीं आएगा। क्यों? जैसे मान लो एक हो सकता है मोनोजाइगोटिक ट्विंस। मोनोजाइगोटिक ट्विंस अभी जस्ट हमने ऊपर में देखा कि क्या था कंडीशन में कि जब हमारा एक जाइगोट विद इन 14 टू 16 डेज से पहले ही क्या हुआ, हमारा जाइगोट ही दो पार्ट में बट गया था, ये जाइगोट से दो ट्विंस बेबी का जन्म हो गया। तो जब इस पर्सन में क्या था कि जहाँ से ये जो स्पर्म आया या तो मेल और फीमेल में, इसके पास ही वो डिजीज़ थी बोन मेरो की, तो ये पॉसिबिलिटीज हो सकती है इस दोनों बच्चे में भी वो डिजीज़ हो। यदि इस बच्चे में डिजीज़ नहीं है तब तो कोई दिक्कत नहीं, उसका बोन मेरो ले लेंगे, लेकिन यदि हुआ तो <clears throat> यदि होगा तो मेरा जो है, वेट अ सेकेंड कहाँ गया, हाँ, तो यदि वो चीज़ होगा तो फिर ये वाला चीज़ का भी कोई यूज़ नहीं होगा। अब अनदर ऑप्शंस बचती है सिबलिंग की, मतलब भाई बहन का, मतलब क्या जो उसकी जो बच्चे हैं, सॉरी भाई बहन नॉट, उसके बच्चे हैं, सिबलिंग्स हैं, तो क्या उससे ले सकते हैं? एक्चुअली यदि पेरेंट्स को है तो मोस्ट चांसेस हो सकती है कि बच्चे में भी वो चीज़ हो। यदि बच्चे में डिजीज़ है तब तो नहीं ले सकते, यदि डिजीज़ नहीं है तो इसका हम बोन मेरो ले लेंगे सिबलिंग्स का, तो काम हो जाएगा। मान लो ये भी फेल हो गया, मोनोजाइगोटिक ट्विंस में भी है, या हो सकता है सिबलिंग्स में भी क्या हो रहा है, क्या बोन मेरो की प्रॉब्लम है। तो उसके बाद जो अभी एक न्यू एक्सपेरिमेंट आया, severe sibling experiment, medical science की एक थोड़ी डिफ़िकल्ट एक्सपेरिमेंट है। इसमें क्या करते हैं <clears throat> कि जो parents, parents of suffering individual, मान लो कोई पेरेंट्स है उसके पास, उसको क्या है वो डिजीज़ था, कौन सा डिजीज़, तो थैलेसीमिया या ल्यूकीमिया डिजीज़ है, जिसमें कि उसे, अ, उसकी बोन मेरो डिफेक्टिवली हो गई।
तो इन, तो इसमें हम लोग क्या करेंगे, तो बोथ पेरेंट्स ये डिसाइड क्या करेगा क्या कि हम लोग एक और बेबी को क्या करते हैं, जन्म देते हैं, और इस आशा में, इस होप से कि चलो उस बच्चे के पास क्या होगा, सेम सरफेस एंटीजन होगा और उस बच्चे को वो डिजीज़ नहीं होगा, इस दो होप के साथ। तो अब आप ये सोचो कि मान लो कि ये यदि बायोलॉजिकल प्रोसेस करेगा तो वो कितनी बच्चे को जन्म देगा और उसके बाद चेक करेगा कि हाँ इसमें है या इसमें नहीं है। That is not the solution. तो इसके लिए सॉल्यूशन आता है I V F, in vitro fertilization, मतलब लैब मेथड से हम फर्टिलाइज करके देखेंगे, जिसमें कि क्या होगा, पेरेंट्स को ओनली क्या देना होगा, अपना स्पर्म देना होगा और ओवम देना होगा। ये एक्सपेरिमेंट कई राउंड चलेगा ताकि मल्टीपल राउंड में ये पता चल पाए किस बार हम लोग सक्सेसफुल हुए, जिसमें कि हमें सेम सरफेस एंटीजन मिल जाएगा और उस बच्चे में वो डिजीज़ नहीं होगा। तो ये दोनों ले जाके हम इसे कहाँ फर्टिलाइज करेंगे, लैब फर्टिलाइज्ड करेंगे इनटू जायगोट में, और इस जायगोट को उसके बाद क्या करेगा, डॉक्टर विल स्टडी. ढेर सारा हम बनाए, ढेर बार, बहुत बार ये प्रोसेस चलेगी। Doctor will study these cells that it consists same surface antigen or not. Multiple round experiment चलेगा till fertilized egg cell has not, या तो थैलीसीमिया नहीं होना चाहिए, डिजीज नहीं होनी चाहिए, और सेम सरफेस एंटीजन होनी चाहिए। जी, यदि ये दोनों चीज़ मिल गया, अब क्या करेगा, देन आफ्टर <clears throat> इस जो सेल को जो है, ये जायगोट को है, इसको मदर के वोम में डाला जाएगा और फिर नॉर्मल बेबी जन्म लेगा। नॉर्मल बेबी के जन्म लेने के बाद 8 से 10 साल के बाद हम क्या करेंगे, थोड़ी सी इसकी bone marrow, fraction of bone marrow हमें चाहिए, वो बोन मेरो ले लेंगे और इसको ट्रांसप्लांट कर देंगे थैलेसीमिक पर्सन जो पेरेंट्स को था। देखो कितनी लंबी प्रोसेस हुई, एक तो पहले तो इतनी सारी एक्सपेरिमेंट में प्रोसेस जाएगी, फिर उसके बाद सक्सेस, आफ्टर सक्सेसफुल अचीवमेंट्स तब जाके बेबी का जन्म होगा 1 साल, फिर 8 से 10 साल हमें वेट करना होगा, फिर उसका बोन मेरो लेंगे, फिर उसको ट्रांसप्लांट करेंगे। That's a difficult but solutions है। तो इसे ही कहते हैं सेवियर सिबलिंग एक्सपेरिमेंट। ध्यान में रखनी है आपको, बहुत इंपॉर्टेंट एक्सपेरिमेंट था और कई बार न्यूज़ में रहती है, और पिछले के पिछले pt 365 में ये चीज़ था सेवियर सिबलिंग एक्सपेरिमेंट के बारे में। नेक्स्ट जो हमारे पास है उसे हम लोग कहते हैं, अ, ओलिगोपोटेंट stemcell OPSC। जैसे कि अभी तक हमने क्या देखा कि एक तो मेरे पास था टोटीपोटेंट सेल जो कि सब कुछ कर सकता था, एवरीथिंग, पूरा का पूरा एक बॉडी भी बन सकता था। उसके बाद आया प्लूरीपोटेंट सेल, मतलब ये ऑल थिंग कर सकता था बट एक्सेप्ट, एक्सेप्ट, एक्सेप्ट क्या कर सकता था, एक्स्ट्रा एम्ब्रायोनिक मेम्ब्रेन नहीं बनाता। यदि वो बनाता फिर से तो पूरी की पूरी बॉडी बन जाती। फिर उसके बाद आया एम पी एस सी, ठीक है। एम पी एस सी क्या करा था, एम पी एस सी अभी जस्ट हम लोग इसको पढ़े, यहाँ देखो है ना। ये एमपीएससी हमने पढ़ा। तो एमपीएससी में क्या था कि ये मेनी सेल बना सकता है बट नॉट ऑल, और जो बनाएगा वो रिलेटेड बनाएगा, ब्लड के रिलेटेड टिश्यू है तो वो बनाएगा। तो ये हो गया एमपीएससी हो गया। एंड अब जो बचा है ओनली टू बचा है, one is known as oligopotent stem cell OPSC, a cell that MPSC कर रहा था मेनी, ओलिगो करेगा फ्यू, थोड़ा सा फ्यू फंक्शनल सेल टाइप्स बना लेगा। इसमें भी जैसे मान लो क्या एग्जाम्पल में कि, अ, जैसे कि ये मान लो आपका एमपीएससी है, ये ब्लड stem cell था एमपीएससी, तो वो क्या कर रहा था, सब कुछ बना रहा था, मतलब ब्लड से रिलेटेड, ब्लड से रिलेटेड ये आरबीसी भी बना रहा था, प्लेटलेट्स भी बना रहा था, उसके बाद डब्ल्यूबीसी भी बना रहा था। बट लेकिन यदि कोई ओलिगोपोटेंट सेल है, जैसे मान लो एक ओलिगोपोटेंट सेल है myeloid stem cell, it gives few of blood cell, not all the blood cell. Example, तो एक एग्जाम्पल मान लो ये वाला stem cell आपको होता, मान लेते हैं क्या ये वाला म्योलिड, म्योलिड stem cell, तो ये क्या ओनली बनाएगा, आरबीसी प्लेटलेट्स बनाएगा, बस ये, ये बना सकता है या फिर डब्ल्यूबीसी बनाएगा। तो which is the part of also MPSC, blood stem cell का ही पार्ट हो जाएगा ओपीएससी। मतलब एमपीएससी बड़ा ब्रांच है, ब-, उससे छोटा ब्रांच हो गया ओपीएससी, ओलिगोपोटेंट stem cell कुछ रिलेटेड बना सकता है, या हो सकता है ओलिगोपोटेंट सेल ओनली डब्ल्यूबीसी बनाए, हो सकता है ओनली आरबीसी बनाए, लेकिन जो एमपीएससी हम लोग इससे पहले पढ़े वो सब कुछ बना सकता है। अब हम लोग देखते हैं, अ, second types of stem cell, जो कि बेस्ड ऑन सोर्स और ओरिजिन था। बेस्ड ऑन पावर हमने कंप्लीट देख लिया, now we are seeing about source की कहाँ से वो हमें stem cell मिलता है। तो जो सबसे फर्स्ट ऐसा सेल है उसे कहते हैं एम्ब्रायोनिक stem cell, जो कि हमें मिलता था फ्रॉम ह्यूमन एम्ब्रायो, जो कि हमने ऊपर में देखा था, जिसका बेस्ट एग्जाम्पल था ICM, inner cell mass. That is the, um, और इनर सेल मास ही हमारा है एम्ब्रायोनिक stem cell. और क्या था आईसीएम, जब हम पावर से बात करें तो इसे हम लोग कहते थे प्लूरीपोटेंट stem cell, जिसमें कि ये क्षमता थी ये कोई भी ऑर्गेन बन सकता है। तो embryonic stem cell is called whatever we collect from human embryo. Second है कॉर्ड ब्लड और टिश्यू stem cell, और ये कहाँ से हमें मिलता है, अम्बिलिकल कॉर्ड से। कहाँ है, क्या है अम्बिलिकल कॉर्ड, एक बार फिर से ध्यान से देखते हैं। हमने ये देखा था एम्ब्रायो था, एम्ब्रायो के अंदर बेबी का जन्म हो रहा है, ठीक है। तो बेबी क्या होता है, अंदर में जो है वो प्लेसेंटा से जो होता है वो कनेक्टेड होता है। तो और इसी प्लेसेंटा के थ्रू ये पोर, अ, होल होता है और यहाँ से हर कुछ सप्लाई होता है बेबी, अ, बेबी को।
बट आफ्टर जन्म क्या होता है, हम इसे कट कर देते हैं और कट करके हटा देते हैं। And this umbilical cord is the richest source of multipotent stem cell. और हमने मल्टीपोटेंट stem cell अभी पढ़ा है, जिससे कि हम क्या कर सकते हैं, मिनी ऑर्गन बना सकते हैं related in function, related in function. जैसे कि एग्जांपल मान लो आपको हीमोपोएटिक stem cell बनानी है, तो यदि आपके पास ये अम्बिलिकल कॉर्ड आपने रखा है जमा करके कहीं पे, तो आप बाद में ये बना सकते हैं। तो इसीलिए अभी एक कंसेप्ट चल रहा है stem cell बैंकिंग का। Stem cell बैंकिंग में क्या होता है, क्या if parents चाहते हैं वो, if parents want to store stem cell of baby, तो क्या कर सकते हैं, then they inform stem cell banking people, वहाँ से आएँगे और वो क्या करेंगे, ये जो एम्बिलिकल कॉर्ड है जन्म के समय बेबी का, उसको कलेक्ट करके वो लेके चले जाएँगे। They will come and take this tissue and, uh, blood, और जो कोई अम्बिलिकल कॉर्ड है उसको लेके वो चले जाएँगे, उसको स्टोर कर देंगे क्रायोजेनिक वे में। और आपको जब कभी चाहिए इन फ्यूचर आपको कोई ऑर्गेन बनानी है तो आप उससे संपर्क कर सकते हैं, वो ले सकते हैं। और प्रेजेंटली गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने भी जो है इसको अप्रूवल दे दिया है कि from M P S C to blood cell therapy के लिए आप इसको यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट है एडल्ट stem cell. देखो एडल्ट मतलब क्या होता है, क्या other than embryonic stem cell, मतलब जस्ट लाइक क्या एसी सीनियर, मतलब उससे एम्ब्रायो से, इवन एक चाइल्ड भी जो है वो चाइल्ड भी क्या है, एडल्ट है विथ रिस्पेक्ट टू जब हम बात करेंगे stem cell का। एम्ब्रायो तक जब तक था तो वो एम्ब्रायोनिक सेल था, जो हमने तो ये फर्स्ट देखा, लेकिन जैसे इसके बाद हमारा बॉडी डेवलप कर जाता है इनर सेल मास से बाद में जब जाती है, उसे हम लोग कहते हैं एडल्ट stem cell. ये एडल्ट, एडल्ट stem cell का एग्जाम्पल है एच एस सी। देखो हीमोपोएटिक stem cell हर जगह मिलेगा, क्यों? क्योंकि ब्लड हर दिन मरता है, हर दिन न्यू ब्लड जनरेट होता है, तो एच एस सी ऑलवेज बनती है। तो एच एस सी भी हम बना सकते हैं, अ, एडल्ट stem cell से। Adipose stem cell and mesenchymal, mesenchymal stem cell, ये सभी जो है क्या है, इट मैच्योर इनटू, और मीजनकाइमल stem cell जब मैच्योर होगा तो ये कनेक्टिव टिश्यू बनेगा। एडिपोज stem cell पाया जाता है आपको फैट सेल में। And tooth pulp, tooth pulp क्या होता है, जैसे ये आपकी ये दांत है, दांत को जब इसको काटोगे तो इसके अंदर जो पल्प stem cell होती है that is is adult stem cell. तो यहाँ से हमने कंप्लीट किया अपनी जो है क्या पूरी की पूरी stem cell को कि कितनी टाइप्स की stem cell होती है। Quite quite very important topic था, इसे आप एक दो बार ध्यान से इसको देखना है इसे। नेक्स्ट अब हम बस एंड की ओर जा रहे हैं stem cell की ओर। तो अभी, अभी तक साइंटिस्ट का क्या बिलीव था कि जैसे जो stem cell है, stem cell जब सेल डिफ्रेंशिएट होता है, जैसे कोई पार्टिकुलर मान लो stem cell था, वो या तो लंग्स बन गया या किडनी बन गया, या मान लेते हैं हम अभी इस एग्जाम्पल में हमने लिया है कि हमारा जो stem cell है अभी वो मैच्योर होके क्या बना है, मैच्योर होके हमारा न्यूरॉन सेल बना है।
तो साइंटिस्ट का बिलीव था कि ये यूनिडायरेक्शनल होता है, मतलब यदि आप जैसे कि एग्जांपल इसको जैसे हम लोग समझे थे कि एक चाइल्ड है, तो चाइल्ड यदि वो चाहता है एकेडमिकली कुछ बनना, तो मान लो वो क्लास टेंथ किया, एलेवेंथ किया, बाद में इंजीनियर बना, तो वो ऐसा नहीं होगा कि फिर इंजीनियर से जाके चाइल्ड बन जाएगा। मतलब ये, ये क्या था, यूनिडायरेक्शनल था, इरिवर्सिबल था। मतलब एक बार यदि stem cell से आपका मैच्योर सेल बन गया तो आप मैच्योर सेल से stem cell नहीं बना सकते। बट इस चीज़ को जापानीज साइंटिस्ट सीनिया यामानाका ने कम्प्लीटली, अ, रॉन्ग प्रूफ कर दिया कि उसने जो बोला था कि stem cell यूनिडायरेक्शनल होता है, सीनिया यामानाका एक जापानीज साइंटिस्ट थे, इसे नोबेल प्राइज़ भी मिला था। नोबेल प्राइज़ आई थिंक 2008 में इसे नोबेल प्राइज़ से सम्मानित किया गया था इसकी इस खोज के लिए। इसने बोला क्या, कोई भी आप मैच्योर सेल लाइए, वो मैच्योर सेल क्या होगा, वो फिर से हम उसको stem cell में कन्वर्ट कर सकते हैं if we subject, if we subject the mature cell to right physical and chemical stress, मतलब उसको प्रॉपर फिजिकल और केमिकल स्ट्रेस में रखा जाए तो that cell could be made to forget its genetic memory. Stress में जैसे इंसान भूल जाता है तो उसको भी हम प्रॉपर स्ट्रेस दे तो वो अपनी जेनेटिक मेमोरी को भूल जाएगा और क्या हो जाएगा, to become pluripotent stem cell. ऐसा वैसा stem cell नहीं, आपको याद है प्लूरीपोटेंट सेल ऐसा stem cell था जिसे आप हर कुछ बना सकते हो। तो इन्होंने कहा कि राइट फिजिकल और केमिकल स्ट्रेस में आप अपने जो है क्या मैच्योर सेल से क्या कर सकते हैं, stem cell में जा सकते हैं। और इस चीज़ को इन्होंने कहा था आईपीएस, अपना वाला आईपीएस नहीं, ये आईपीएस का मतलब हो गया induced pluripotent stem cell. Thus iPS can be used for regenerative medicine. मतलब ये इतनी बड़ी कहता है क्या, ये मेडिसिन के क्षेत्र में यूरेका रिवॉल्यूशन था। मतलब आपको कोई ऑर्गन चाहिए, आप किसी भी ऑर्गन से कुछ बना सकते हो। मान लो अपना स्किन सेल लेके जाओ, अपना दिल बना लो, मतलब जैसी आपकी ज़रूरत है उस तरीके से आप बना सकते हो। This is a breakthrough in this is a great breakthrough in medical science, जिसमें कि सीनिया यामानाका का योगदान रहा। Next we see the applications of application of stem cell. First application is in cell based therapeutics. तो सेल बेस्ड जितने भी थेराप्यूटिक्स है वहाँ पे हम लोग इसका stem cell का यूज़ करेंगे। एग्जाम्पल रीजेनरेटिव मेडिसिन में, जैसा कि हमने देखा ही पूरी की पूरी अभी तक जितनी, अ, stem cell पढ़ रहे हैं वहाँ पे जो भी रीजनरेट मतलब न्यू जनरेट सेल करके या ऑर्गेन करके जो बनानी थी उस तरह का मेडिसिन में इसकी यूज होगी। Stem cell could be use to create functionally mature cell of the need by providing the suitable chemical environment. जिस तरह की आपको नीड है, फंक्शनली मैच्योर सेल चाहिए, तो हम लोग इससे कर सकते हैं। मान लो किसी को स्पोर्ट्स इंजरी हो जाता है और स्पोर्ट्स इंजरी के लिए वहाँ पे न्यू ऑर्गन चाहिए, तो वो भी हम उसको कवर कर सकते हैं। उसके बाद न्यूरो डीजेनरेटिव डिजीज़, किसी भी तरह का न्यूरॉन रिलेटेड डैमेज हो रहा है बॉडी में, तो जैसे कि अल्जाइमर डिजीज़ है, पार्किंसन डिजीज़ है, उसकी ट्रीटमेंट हम लोग स्टेम सेल बेस्ड थेरेपी से कर सकते हैं। It is also use to deal with infertility, किसी कहीं पे इन किसी को इनफर्टिलिटी है तो उसकी भी क्योर हम क्या कर सकते हैं, इससे कर सकते हैं। डायबिटीज़ के ट्रीटमेंट में अभी बिग थ्रू इसमें मिला हुआ है कि जो कि आप, अ, स्टेम सेल थेरेपी से कर सकते हैं। जैसे कि डायबिटीज़ हमको, जैसे कि हम लोगों को पता है टू टाइप्स की होती है, एक तो टाइप वन डायबिटीज़ हो गया, second one is type two. Type two diabetes का सॉल्यूशन है जीन थेरेपी, जो कि हमने देख चुका है। टाइप वन जनरे, अ, डायबिटीज़ में क्या होता है कि आपका जो बीटा सेल होता है, we, uh, it happens because beta cell which is prevent in the pre, pen, which is present in the pancreas are damage due to auto immunity. जो पेनक्रियाज में जो हमारा बीटा सेल होता है वो ऑटो इम्यूनिटी के कारण, सेल की अपनी इम्यूनिटी के कारण ही क्या होती है, बीटा सेल डैमेज हो जाती है। और हमारी अपनी ही इम्यूनिटी क्या करती है, बीटा सेल को डैमेजिंग करना स्टार्ट कर देती है। तो इसका सॉल्यूशन क्या है, बाय यूजिंग स्टेम सेल, हम से स्टेम सेल से क्या करेंगे, डेवलप करेंगे new beta cell and transplant in body, और इससे सॉल्यूशन मिल जाएगी। एक न्यूज़ थी, अ, 2022 की, जनवरी 12 में न्यूज़पेपर में द इंडियन एक्सप्रेस में आई थी, कि उसमें था कि ये टाइटल था उसका, big milestone, insulin producing cells grown from stem cell and safe for transplant shows Edmund research. Edmund research ने ये बताया क्या कि हम उसने स्टेम सेल से क्या किया, इंसुलिन प्रोड्यूसिंग उसने जो है कि हार्मोन को ही डेवलप कर लिया, सेल को डेवलप कर लिया। अब यदि वो ऑटोमेटिकली हम डेवलप कर लेंगे बॉडी में और तो फिर हमें बार-बार इंजेक्शन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये एक बहुत बड़ा बिग थ्रू मिला डायबिटीज़ की क्योर के लिए। नेक्स्ट इसकी एप्लीकेशन जो है, फर्स्ट तो हमने क्या देखा, stem, application of stem cell, cell based therapeutic, cell level पे किसी चीज़ के सॉल्यूशन करनी हो हम स्टेम सेल से कर सकते हैं। सेकेंड क्या है, ड्रग टेस्टिंग के लिए। मान लो साइंटिस्ट ने कोई वैक्सीन डेवलप किया, उसके बाद अब उसे उसको क्या करनी है, उसे चेक करनी है कि ये, ये वर्क कर रहा है या नहीं करनी है। बट ऐसे सिचुएशन में कोई भी पर्सन रेडी नहीं होता है कि चलिए आइए मेरे पे आप टेस्ट कीजिए, बिकॉज किसी की भी लाइफ के सवाल है। तो ऐसे केस में हम लोग क्या कर सकते हैं, मान लो हमने लंग के लिए कोई वैक्सीन बनाया है, अब हम क्या करेंगे, हम पहले तो प-, अपने वैक्सीन बनाने के बाद हम लंग को क्रिएट कर लेंगे आर्टिफिशियली, आर्टिफिशियली नहीं, स्टेम सेल्स क्रिएट करके, और उस पर वैक्सीन्स का हम इम्पैक्ट देखेंगे क्या होता है। तो थर्ड वन कहता है क्या, stem cell could also be used as vector to introduce foreign gene into the organ. अभी तक हमने देखा था कि किसी को भी जीन, डिजायर्ड जीन को यदि आपको किसी भी ऑर्गेनिज्म में डालना है तो उसके लिए आपको एक वेक्टर चाहिए। वेक्टर मतलब वेहिकल्स।
तो ये काम क्या stem cell कर सकता है? हाँ, stem cell भी कर सकता है। एग्जाम्पल सोचो, ये है हमारा ब्लास्ट्यूला, जिससे कि जो हम, जिससे हमारी बॉडी की जन्म होती है। ब्लास्ट्यूला में क्या था? इनर सेल मास था। इनर सेल मास में से हम क्या किए, इस इनर सेल मास में से एक क्या किए हम जो है इनर सेल मास को निकाल लिए, एक्सट्रैक्ट कर लिए हम लोग वन इनर मास। और इसमें मान लो हमें फॉरेन जीन डालनी है, कैसी फॉरेन जीन डालनी है, वो वही, अ, हिप्नोटाइज वाला ब्लू आइज़ मान लो डालनी है। तो हम क्या करेंगे, ब्लू आइज़ की जीन को क्या किया, हम इस वन इनर में, अ, इनर सेल मास से जो निकाले हैं इसमें हम क्या किए, इस फॉरेन जीन को ऐड कर दिए। ऐड करने के बाद अब हमारा ये जीन में क्या हो गया, जब फॉरेन जीन इसमें से आ गया तो कुछ इस तरीके का ये मेरे पास सेल बन गया। और इस सेल को क्या करेंगे, introduced back to our inner cell mass. और जब अब बच्चे का न्यू जन्म होगा ब्लास्ट्यूला से, जब ये पूरी एम्ब्रायो में डेवलप्ड होकर न्यू बेबी बॉर्न बनेगी, तो उस बच्चे का जब जन्म होगा उसका ये जो आइज़ होगा वो कैसा होगा, चाइल्ड की आई ब्लू आइज़ हो जाएगी। तो ये सब चीज़ हम लोग stem cell लेवल पे जाके कर सकते हैं। और fourth one is stem cell could be used for studying normal development process that happens in embryo. Also हम लोग इसमें से समझ सकते हैं कि डेवलपमेंटल एरर कहाँ हो रहा है। कभी-कभी आप सुनते होंगे कि छः साल का बच्चे का जन्म, मतलब अभी बच्चे का जन्म हुआ है उसके हार्ट में क्या है, होल है, या फिर, अ, दस साल का बच्चा है उसे कैंसर हो गया। तो क्या डेवलपमेंटल एरर कहाँ हो रहा था उसे स्टडी करने के लिए हम लोग stem cell का यूज़ कर सकते हैं। This is the very very important topic regarding um, UPSC. Stem cell and India का क्या रिलेशन कुछ है, तो इन 2012 में डी सी जी आई मतलब drug controller general of India ने instituted N A C, national apex committee for stem cell research. Stem cell research के लिए डी सी जी आई ने एन ए सी का जो है क्या एस्टेब्लिशमेंट किया, किस लिए, to keep monitoring and watch on the stem cell research work happening in the country. Country में कहाँ कहाँ वर्क हो रहा है, कहाँ पे कुछ फैसिलिटेशन देनी है, सपोर्ट करनी है, तो जिसके लिए हमने एन ए सी बनाया। फिर 2014 में D C G I also declare that only declare that any stem cell, any stem cell और stem cell product meant for the application would be treated as new drug and would be regulated under Drug and Cosmetic Act. कहता है यदि आप stem cell से कुछ भी न्यू चीज़ बनाते हो उसे, उसे ट्रीट किया जाएगा ड्रग के तरह और इसकी प्रॉपर रेगुलेशन होगी। ऐसे नहीं कि जो मन में आया आप बना रहे हैं, उसकी proper, uh, under the drug and cosmetic act के तहत उसकी प्रॉपर रेगुलेशन होगी। और 2017 में न्यूज आया कि I C M R and department of biotechnology together release national guideline release किया रिगार्डिंग stem cell research के बारे में to direct the S C R stem cell research happening in the country And prevent the unauthorized uses of illegal and non confirmed therapies. बहुत जगह जैसे कि आपको पता है कि कुछ लोग चोरी छुपे भी अलग अलग चीज़ करते हैं जो अलाउड नहीं है stem cell से करना। तो इस चीज़ को रोकने के लिए ICMR and Department of Biotechnology together release किया नेशनल गाइडलाइन, क्या आप करना क्या आप नहीं कर सकते हैं। Next point is under the national guideline, यहाँ जो नेशनल गाइडलाइन रिलीज किया गया इसके अंदर कहा गया कि stem cell stem cell research on human viable embryo older than 14 days is prohibited. मतलब कहता है क्या कि आप एक चीज़ यहाँ से देखो, जब हमने ये पढ़ा था कि फ्रॉम जाइगोट से लेके 14 डेज तक, बोला इस पीरियड तक तो आप कंप्लीट जो आपको रिसर्च करना है आप कर सकते हो। वंस 14 डे क्रो 14 डेज क्रॉस कर जाती है तो आप क्या करता है एम्ब्रायो से नहीं खेल सकते हो, उस पर रिसर्च नहीं कर सकते हो। क्यों? क्योंकि उसके बाद पार्टिकुलर ऑर्गेन डेवलप होना स्टार्ट हो जाता है। That's that is the story behind this that कि नेशनल गाइडलाइन में कहा गया कि आप वायबल मतलब क्या है कि ऐसा एम्ब्रायो जो कि न्यू बेबी में कन्वर्ट हो सकता है, यदि ये ओल्डर देन 14 डेज के साथ आप उस पर कोई रिसर्च नहीं कर सकते हो, that is prohibited as per the guideline released by ICMR and DBT. ये कंप्लीट स्टोरी रहा हमारा stem cell से। नेक्स्ट अब ओनली वन टॉपिक हमारा बचा हुआ है, क्लोनिंग का टॉपिक। वो क्लोनिंग टॉपिक हम लोग देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में।
चलो बापू बाड़ हटा दें खेत की, कोई क्या ही चोरी कर ले जाएगा रेत की। अब तो खेत में हरियाली भी मर गई, उसकी लाशें भर बोरियां भी घर गई। अब रखवाली क्या करनी भूत प्रेत की। चलो बापू बाड़ हटा दें खेत की।